हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग टैली के अंदर cost centres की एंट्री पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा ये टॉपिक। ये देखिए, मैंने हमारा नोट्स यहाँ पे ओपन करके रख लिया है। तो चलिए पहले जान लेते हैं कि cost centres entry होता क्या है, कौन सी एंट्री को cost centres entry में पास किया जाता है। cost centres entry में अलग-अलग एक्सपेंसेस को एक साथ एंट्री करके दिखा सकते हैं एक ही पेज में। मतलब अगर आपके पास अलग-अलग एक्सपेंसेस है, उसकी एंट्री पास करना चाहते हैं एक ही पेज में, तो उसके लिए cost centres की एंट्री में वो पास किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल किसी ऑफिस में या किसी कंपनी में तीन या चार इलेक्ट्रिसिटी मीटर है, तीनों की बिल अलग-अलग आती है, लेकिन उस कंपनी के बॉस या सीनियर ने कहा कि तीनों की बिल की एंट्री ऐड करके एक ही इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस की एंट्री पास करो। मतलब क्या करना है इसमें दोस्तों, देखिए तीनों मीटर के बिल की एंट्री एक ही पेज में दिखाओ, तो हम इन तीनों बिल की एंट्री पेमेंट वाउचर में कर सकते हैं, लेकिन वहां पर जो है तीन अलग-अलग हो जाएगा, पर हमें सबको एक ही साथ दिखाना है, इसीलिए तीनों बिल की एंट्री जो है cost centres entry में पास करेंगे। इलेक्ट्रिसिटी मीटर के साथ साथ अलग-अलग टेलीफोन एक्सपेंस भी हो सकता है, टेलीफोन का बिल भी हो सकता है, स्टेशनरी भी हो सकता है। तो जितना भी बिल अगर अलग-अलग है उसको टैली के अंदर एक ही पेज में एंट्री पास करने के लिए बोला जाए, तब हमें जो है cost centres की एंट्री पास करनी पड़ती है। सारे बिल्स को जो है हम एक साथ एक ही पेज में दिखा सकते हैं cost centres entry में पास करके, ठीक है। कॉस्ट कैटेगरी सबसे पहले हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, इसमें कॉस्ट कैटेगरी बनाना पड़ेगा। तो चलिए हम लोग प्रैक्टिकली देखते हैं कि कॉस्ट कैटेगरी कैसे बनाते हैं और उसके बाद cost centres का कैसे लेजर क्रिएट करेंगे, इनेबल कैसे करते हैं। ओके, तो चलिए हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे टैली में। कॉस्ट सेंटर की एंट्री करने के लिए सबसे पहले हम लोग एक नई कंपनी बना लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं नेम ऑफ कंपनी में पहले से एक नया कंपनी बन करके आ रहा है, पहले से एक कंपनी का नाम है, लेकिन हम लोग यहाँ पे इस कंपनी में नहीं सीखने वाले। आज हम लोग एक नया कंपनी बना करके इस एंट्री को नया कंपनी में बनाने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं राइट साइड में बटन पैनल में आपको कंपनी इन्फो दिख रहा होगा। कंपनी इन्फो में सबसे पहले है हम इस कंपनी को सर्च कर लेते हैं। यहाँ पे सर्च कंपनी दिखाई दे रहा होगा, इस पे एंटर करेंगे और एक बार और इंटर प्रेस करेंगे। ये देख सकते हैं यहाँ पे कंपनी का नाम बंद हो चुका है। तो कंपनी का नाम बंद हो चुका है, तो चलिए हम लोग एक नया कंपनी क्रिएट कर लेते हैं। कंपनी क्रिएशन तो आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। तो चलिए हम लोग यहाँ पे एक नया कंपनी बना लेते हैं किसी भी नाम से।
और उसके बाद यहाँ पे कंट्री सेलेक्ट कर लेते हैं इंडिया, बाकी सारा चीज़ को हम जैसे वैसे रहने देंगे एंड इसको कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर लेते हैं। नया कंपनी बनाने के बाद हमें क्या करना है, सबसे पहले जो है F11 press करना है। F11 button press करने के बाद अकाउंटिंग फीचर्स के अंदर हमें एंटर करना है। अकाउंटिंग फीचर्स के अंदर एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ चीज़ें मिलेंगी जिसको हमें इनेबल करना है। यहाँ पे देख सकते हैं कॉस्ट प्रॉफिट सेंटर मैनेजमेंट यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इसके अंदर यहाँ पे देखिए ये सेकेंड नंबर फीचर्स लिखा हुआ है maintain cost centres, maintain cost centre. हमें इस ऑप्शन को जो है यस करना है। cost centres की एंट्री करने के लिए हमें एक दो फीचर्स को इनेबल करना पड़ता है। उसके बाद एंटर करेंगे और उसके बाद थर्ड नंबर पे आएंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है maintain more than one payroll और कॉस्ट कैटेगरी। इस ऑप्शन को भी हमें यस करना पड़ेगा। और यस करने के बाद इन दोनों ऑप्शन को यस करने के बाद हमें क्या कर लेना है, बाकी सारा चीज जैसे है वैसे रख देंगे और उसके बाद इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ से बाहर निकलेंगे और जाएंगे गेटवे ऑफ टैली में। गेटवे ऑफ टैली में जाने के बाद अकाउंट इन्फो के अंदर हमें एंटर करना है दोस्तों। अकाउंट इन्फो के अंदर एंटर करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कॉस्ट कैटेगरी आ चुका है और कॉस्ट सेंटर आ चुका है। इससे पहले इनेबल करने से पहले जो है यहाँ पे कॉस्ट कैटेगरी और cost centres नहीं था। जब तक हम लोग इस ऑप्शन को इनेबल नहीं करते हैं अकाउंट इन्फो के अंदर ये सारी चीजें हाइड रहती है, ठीक है। तो हमें जब जो एंट्री करना रहता है सेटिंग कॉन्फ़िगरेशन के अंदर जा करके हम उस ऑप्शन को यस करके और यहाँ पे उसको ला सकते हैं और फिर वो एंट्री पास कर सकते हैं। ओके, अब हमें इसमें सबसे पहले कॉस्ट कैटेगरी क्रिएट करना है दोस्तों। ओके, तो कॉस्ट कैटेगरी पे क्लिक करके और इंटर करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं पूछ रहा है single cost category, multiple cost category. तो हम लोग अभी फिलहाल सिंगल कॉस्ट कैटेगरी पे क्लिक करके और इंटर करते हैं तो यहाँ पे देखिए कॉस्ट कैटेगरी क्रिएशन का एक पेज ओपन हो चुका है। अब हम लोग कॉस्ट कैटेगरी में नाम लिखते हैं। हमारे पास क्या एग्जाम्पल था, यहाँ पे मैं आपको एक बार फिर से दिखा देती हूँ। मीटर, मीटर एक्सपेंस था यहाँ पे, मीटर एक्सपेंस, टेलीफोन एक्सपेंस और स्टेशनरी एक्सपेंस, ठीक है। हम इन तीनों को ही लेकर के समझते हैं पहले। तो ये सब हमारा कैटेगरी में जाएगा, मीटर, टेलीफोन और स्टेशनरी जो है हमारा कैटेगरी में जाएगा। तो जो हम लोग कैटेगरी बना रहे हैं और जो यहाँ पे नेम पूछ रहा है, हम लोग इन्हीं तीनों का नाम लिखेंगे बारी-बारी से। सबसे पहले लिख लेते हैं मीटर, ठीक है, मीटर कैटेगरी बना लेते हैं और उसके बाद इसको एक्सेप्ट किए, फिर उसके बाद टेलीफोन बना, बना लेते हैं, टेलीफोन बन गया। अब उसके बाद स्टेशनरी बना लेते हैं, स्टेशनरी तीन कैटेगरी हमारे पास बन चुका है, और भी होगा तो और भी यहाँ पे बना सकते हैं। तीनों कैटेगरी बनाने के बाद हम यहाँ से क्विट करके बाहर निकलेंगे, एक बार और यस करेंगे और उसके बाद अकाउंट इन्फो में एंटर करेंगे और कॉस्ट कैटेगरी बनाने के बाद अब हम लोग cost centres बनाएंगे, ठीक है। cost centres में एंटर करते हैं और यहाँ पे देखिए क्रिएट का ऑप्शन आ रहा है, क्रिएट पे जाएंगे। इधर राइट साइड में देखिए लिस्ट ऑफ कैटेगरी आ चुका है, तीन हमने बनाया था, तीन यहाँ पे आ चुका है। ये प्राइमरी कॉस्ट कैटेगरी पहले से ही रहता है इसमें, ठीक है। अब देखिए कॉस्ट सेंटर क्रिएशन में पूछ रहा है कि कौन से कैटेगरी के लिए cost centres क्रिएट करना चाहते हैं, ठीक है। तो इधर लिस्ट ऑफ कैटेगरी में से हम सबसे पहला सेलेक्ट कर लेते हैं मीटर। अब मीटर में जो है कितना मीटर है आपके ऑफिस में या फिर आपके कंपनी में कितना मीटर है, दो या तीन या चार, कितना मीटर है, जितना भी है हम सबका यहाँ पे फिलहाल चार मीटर हम एग्जांपल के लिए ले लेते हैं और चारों का नाम दे देते हैं। एक का दे दिए ए वन, ए वन देने के बाद इसको हम सेलेक्ट करते हैं, उसके बाद दूसरे का दे देते हैं ए टू, उसके बाद इसको भी एक्सेप्ट करते हैं, उसके बाद तीसरे का दे देते हैं ए थ्री, इसको भी एक्सेप्ट, और चौथा मीटर हमारा हो गया ए फोर। देखिए मीटर कैटेगरी में जो है हमने चार मीटर यहाँ पे cost centres बना लिया। अब उसके बाद एक बार बैक स्पेस करके ऊपर जाना है और ये जो यहाँ मीटर है, अब उसके बाद हम लोग बनाएंगे टेलीफोन एक्सपेंस का। तो यहाँ पे टाइप करेंगे टेलीफोन, इधर हाईलाइट हो जाएगा। अब देखिए टेलीफोन में मीटर में क्या हुआ कि वहां पे अलग-अलग नाम हो सकता है, meter number A one, meter A two, A three ऐसे करके, लेकिन टेलीफोन में जो है अलग-अलग आपको टेलीफोन नंबर लेना पड़ेगा, ठीक है। तो टेलीफोन नंबर लेने के लिए यहाँ पे हम लोग टाइप करते हैं कुछ नंबर्स। चलिए एक टेलीफोन का नंबर हो गया नाइन एट से शुरू है, दूसरा टेलीफोन का नंबर है कितना हुआ, ठीक, इसके बाद इसको भी एक्सेप्ट। तीसरा टेलीफोन है जो मेरा सेवन एट नंबर से शुरू है, ये हो चुका है और इसको एंटर, ठीक है। तीन हमारे पास टेलीफोन है जिसका बिल भी अलग-अलग आया है और सबको हमें एक साथ एक ही बिल में दिखाना है, इसलिए हम लोग cost centres बना रहे हैं। अब उसके बाद बैक करके ऊपर जाएंगे और स्टेशनरी का भी बना लेते हैं। यहाँ पे स्टेशनरी यहाँ पे टाइप किए आ गया। अब देखिए स्टेशनरी में हमने क्या-क्या खरीदा है, जैसे हम पेन खरीदे, ठीक है, तो यहाँ पे पेन लिख लेते हैं नेम में। उसके बाद पेन के बाद और क्या खरीदे हैं, पेंसिल खरीदे हैं, ठीक है, पेंसिल यहाँ पे लिख देते हैं। उसके बाद क्या खरीदे, स्केल खरीदे, स्केल यहाँ पे डाल देते हैं। उसके बाद चलिए तीन चीज हम स्टेशनरी में तीन ही लेते हैं। अब ये तीनों cost centres बनाने के बाद यहाँ से बाहर निकलेंगे। अब देखिए अकाउंट इन्फो में कॉस्ट कैटेगरी और cost centres हमारा बन चुका है। अब कॉस्ट कैटेगरी और cost centres बनाने के बाद हमें एंट्री शुरू करना है, तो उसके लिए हम लोग चलते हैं यहाँ पे गेटवे ऑफ टैली में। गेटवे ऑफ टैली में जाने के बाद हमको बनाना है कुछ लेजर्स। तो लेजर बनाने के लिए अकाउंट इन्फो के अंदर एंटर करेंगे और यहाँ पे लेजर दिखाई दे रहा है, लेजर पे क्लिक करेंगे और क्रिएट करेंगे। अब देखिए हमें लेजर किस चीज़ का बनाना है। यहाँ पे देखिए जो ये मीटर है और ये जो टेलीफोन और स्टेशनरी है, हमें इन्हीं तीनों का लेज़र बनाना है। तो मीटर जो है इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस में आता है, ठीक है। तो यहाँ पे लेज़र बनेगा इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस का, इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस, एक्सपेंस को शॉर्टकट में लिखते हैं यहाँ पे और उसके बाद इसको एंटर करते हैं। ये हो जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंस, क्योंकि ये ऑफिस का एक्सपेंस है इसीलिए ऑफिस का एक्सपेंस जो है इनडायरेक्ट एक्सपेंस में आता है। और उसके बाद इसको जो है कंट्रोल ए से कर देना है एक्सेप्ट। उसके बाद दूसरा क्या था हमारे पास, टेलीफोन, ठीक है। तो टेलीफोन एक्सपेंस हो जाएगा, टेलीफोन एक्सपेंस, और उसके बाद ये भी इनडायरेक्ट एक्सपेंस में यहाँ पे देखिए cost centres are applicable, ये यहाँ पे एप्लीकेबल ही रहता है, आपको इसको नो नहीं करना है, जैसे है वैसे रहने देना है और उसके बाद इसको भी एक्सेप्ट कर लेना है। तीसरा है हमारे पास स्टेशनरी, स्टेशनरी एक्सपेंस, ये हो गया स्टेशनरी एक्सपेंस, ये भी इनडायरेक्ट एक्सपेंस में ही रहेगा और उसके बाद इसको भी कर लेना है एक्सेप्ट। ओके, अब ये तीन लेजर बनाने के बाद जो है हम लोग इस एंट्री को शुरू करेंगे। चलते हैं गेटवे ऑफ टैली में और उसके बाद ट्रांजैक्शन के अंदर अकाउंटिंग वाउचर में एंटर करेंगे। ट्रांजैक्शन के अंदर अकाउंटिंग वाउचर में अब देखिए इसमें जो है पेमेंट वाउचर में ही ये एंट्री पास होगी। तो डेबिट साइड में हमें लिखना है इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस। सबसे पहले हम लोग मीटर का बनाने वाले हैं इसीलिए इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस लिखेंगे यहाँ पे। अब देखिए इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस लिखने के बाद माउस का कर्सर आ गया इधर डेबिट साइड में। अब हमारे पास चार मीटर है, ठीक है, तो चारों मीटर का मिला करके टोटल बिल हमारे पास कितना आया है, तो हम लोग यहाँ पे मान लेते हैं कि आठ हजार आया है चारों मीटर का बिल, ठीक है। अब जैसे ही लिखने के बाद जैसे ही इंटर प्रेस करते हैं, यहाँ पे एक और पेज ओपन होता है, cost allocation for electricity expense. मतलब कि ये जो 8000 आप बिल लिखे हैं टोटल का है ना, ये चारों मीटर का है, तो आप इसको कैसे बांटना चाहते हैं। मीटर नंबर वन में कितना आया है, मीटर नंबर टू का कितना आया है, मीटर नंबर थ्री का कितना आया है और मीटर नंबर फोर का कितना आया है। तो चारों में आपको क्या करना पड़ेगा, बांटना पड़ेगा खुद से। अभी फिलहाल हमें खुद से बांट करके समझना है, ठीक है। लेकिन जब हम लोग सही में किसी का एंट्री कर रहे होंगे तो वहाँ पे साफ-साफ पता चलेगा कि कौन से मीटर का कितना आया है, वहाँ पे क्लियर रहेगा, हमें खुद से बांटने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो चलिए हम लोग अभी समझने के लिए खुद से 8000 को जो है चारों मीटर में बांट देते हैं। तो यहाँ पे पूछ रहा है कॉस्ट कैटेगरी, तो कॉस्ट कैटेगरी क्या था हमारे पास, मीटर। तो हम लोग यहाँ से मीटर सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद name of cost centres, metre में कौन कौन सा मीटर था हमारे पास, ए वन मीटर था। अब देखिए ए वन लिखने के बाद आ रहा है, तो ए वन का मीटर कितना आया है बिजली बिल इसका, तो हम लोग ए वन में सपोज डाल देते हैं एक हज़ार आया है ए वन का, ठीक है। उसके बाद एंटर करते हैं, ए टू था हमारे पास, ए टू ले लेंगे। उसके बाद एंटर करते हैं, ए टू का कितना है, ए टू का आया है दो हज़ार, हम दो हज़ार डाल देते हैं। ए थ्री था तो ए थ्री का कितना आया है, ए थ्री का सपोज हमारे पास थर्टी फाइव आया है, थर्टी फाइव हम डाल दिए। अब जो बचेगा वो ए फोर में चला जाएगा आपका। ये देखिए ए फोर का आया है पंद्रह सौ, ओके। अब उसके बाद इसको एंटर करेंगे, एंटर करेंगे और यहाँ पे देखिए जितना भी मीटर था, meter number A one, A two, A three और ए फोर का यहाँ पे बिल आ चुका है। अब यहाँ पे क्रेडिट साइड में लिखेंगे हम लोग, उसको पेमेंट कर रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस हम लोग बिल भर रहे हैं तो पेमेंट ही कर रहे हैं ना, तो कैसे कर रहे हैं, कैश से कर रहे हैं या फिर ऑनलाइन, ये अपना खुद से देख लेना है। तो यहाँ पे हम फिलहाल कैश लिखेंगे और उसके बाद यहाँ पे देखिए कैश निगेटिव रेड अमाउंट बता रहा है, क्योंकि हमने जो है कंपनी नया बनाया है, इसलिए नया कंपनी में जो है हमारे पास एक भी पैसा नहीं है, इसीलिए ये यहाँ पे अमाउंट रेड दिखा रहा है। जैसे ही हमारे पास पैसा आ जाएगा उसमें से ये 8000 माइनस हो जाएगा अपने आप ऑटोमेटिक। और यहाँ देख सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस का ए वन का आया है एक हज़ार बिल, ए टू का आया है दो हज़ार, ए थ्री का आया है पैंतीस सौ और ए ए फोर का आया है पंद्रह सौ और टोटल मिला करके आठ हज़ार का बिल है यहाँ पे। तो ये चारों मीटर का जो है एक ही पेज में हम लोगों ने पास करके एंट्री दिखा दिया, कौन से cost centres entry में। तो जितना भी एक्सपेंस हो, जितना भी खर्च हो, एक साथ अगर आपको दिखाना है तो आप cost centres की एंट्री पास करके उसको दिखा सकते हैं। लेकिन यही अगर हम cost centres में नहीं करते, अलग-अलग पेमेंट में करते, तो ये ए वन का अलग हो जाता, ए टू का अलग हो जाता, ए थ्री अलग और ए फोर का अलग, एक साथ हम लोग नहीं दिखा पाते वहाँ पे।
उसके बाद इस एंट्री को कर देना है एक्सेप्ट। यहाँ पे नरेशन लिख सकते हैं। उसके बाद मैंने एक्सेप्ट कर लिया। अब उसके बाद ये इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंस का हो गया। अब हमें दूसरा क्या ले लेना है, या तो स्टेशनरी का या तो टेलीफोन का ले लेते हैं। फिलहाल मैं टेलीफोन का ले लेती हूँ। अब देखिए टेलीफोन में हमने तीन टेलीफोन लिए थे, ठीक है, तो तीनों का बिल मिला करके सपोज छः हज़ार आया है, ठीक है। छः हज़ार मानने के बाद फिर यहाँ पे कॉस्ट अलोकेशन का एक पेज ओपन हो गया। सेम वैसे ही यहाँ पे कॉस्ट कैटेगरी का नाम लिखना है, तो कैटेगरी हमारा क्या है, टेलीफोन है। अब टेलीफोन में यहाँ पे देखिए हम लोगों ने नंबर डाला था, पहला नंबर हमारा नाइन एट से शुरू था, तो नाइन एट वाला नंबर को लेते हैं और यहाँ से इस नंबर का बिल कितना आया है, दो हज़ार, ठीक है, दो हज़ार आ गया। उसके बाद दूसरा था एट सेवन से शुरू, तो इसका भी ले लेते हैं एट सेवन नंबर का, इसका आया है पंद्रह सौ, ठीक है, बिल। और तीसरा था सेवन एट से शुरू था, और जो भी बचेगा वो लास्ट में ऑटोमेटिक चला जाएगा। तो तीनों का मिला करके जो यहाँ पे छः हज़ार बिल आया है। अब इसको करना है एक्सेप्ट, और इसको बिल कैसे पेड कर रहे हैं, कैश से पेड कर रहे हैं तो यहाँ पे कैश लिख लेंगे, अगर बैंक या ऑनलाइन किसी भी थ्रू से पेड करेंगे तो वहाँ पे आपको लिख लेना है। अब देखिए आठ हज़ार पीछे हमने पेड किया और छः हज़ार यहाँ, तो दोनों का मिला करके यहाँ पे टोटल अमाउंट आ गया और ये अमाउंट निगेटिव में दिखा रहा है, और क्यों दिखा रहा है मैंने बताया अभी अभी। और इसको भी कर देना, यहाँ भी दिखा रहा है कि निगेटिव कैश, मतलब कैश आपके पास नहीं है फिर भी आप किसी को कैसे दे रहे हैं, इसीलिए यहाँ पे निगेटिव बताता है। और इसको भी कर देना है एक्सेप्ट। उसी तरीके से आपको ले लेना है ये तीसरा स्टेशनरी एक्सपेंस, ठीक है। उसी तरीके से आपको यहाँ पे तीसरा एक्सपेंस स्टेशनरी एक्सपेंस ले लेना है। अब स्टेशनरी में हमने तीन सामान खरीदे, सपोज हमने यहाँ पे पाँच सौ के स्टेशनरी खरीदे। अब यहाँ पे कॉस्ट कैटेगरी पूछ रहा है तो हमारा कॉस्ट कैटेगरी क्या है, स्टेशनरी। और उसके बाद स्टेशनरी में हमने क्या क्या खरीदा है, स्केल था, स्केल हमने खरीदा कितने का, तो सपोज स्केल हमने खरीद लिया है ढाई सौ का, ठीक है, ढाई सौ का स्केल हम लोग मान लेते हैं। पेन कितने का खरीदे, तो पेन हम लोगों ने वन फिफ्टी के खरीदे, ठीक है।
उसके बाद तीसरा स्टेशनरी क्या है हमारे पास, पेंसिल, ठीक है। तो यहाँ पे पेंसिल भी ले लेंगे। पेंसिल कितने का है, वन हंड्रेड का है, ठीक है। तो वन हंड्रेड लेने के बाद इस एंट्री को भी करना है एक्सेप्ट। और यहाँ पे पेमेंट कैसे कर रहे हैं हम लोग, कैश से कर रहे हैं तो कैश। अब यहाँ पे देख सकते हैं तीनों स्टेशनरी यहाँ पे साफ-साफ दिखाई दे रहा है। पेंसिल कितने का है, पेन कितने का है और स्केल कितने का है, ठीक है। और उसके बाद इंटर करके इस एंट्री को भी कर लेना है एक्सेप्ट।